अम्वाला दसनीत वर्ती चंटीगर रोड पर पंजाब में दपपर के निकट टोल प्लाजर पर डटी हुई है किसानों की फॉज बिना पढ़्ची कटाए गुजर रहे हैं वाहल चालक लूट रहे हैं मॉज बीते 13 दिनों से यहां डेरा लगाय हुए बैठे किसानों का कहना है कि उन्हें रेल रोखने का या रोड जाम करने का कोई शौक नहीं है खेतों में कटे हुई फसर उठान को पड़ी है नई फसरों के बिजाई होनी है लेकिन सरकार किसान विरोधी तिन काले कानूनों में शंशोधन करने को तयार नहीं है उन्होंने कहा कि स्वामी नातन आयोग के रिपोर्ट लाव हो मस्वी पर फसीर खरीवने की लिकित गारेंटी मिले तब ही किसान अपना धर्णा प्रदर्शन बंग करेंगे वरना अपने अधिकारों के लिए किसान यूनियन के निर्देश पर याशंगर जारी रहेगा अमबालत चे हमारे संवाद आता राजेश शर्मा और अमित्यवारी के रिपोर्ट जैसा कि आप देख रहे हैं चंटिगण रोड पे तूल टेक्स के पास हमारे कुछ किसान भाई यहां पर अपने मुद्य को लेके धर्ना पदर्शन कर रहे हैं चलिए उनसे खास बात करें अजिससा पर जिए किसाने नीका तकी की मांगे की विज़ाथ प्रजशन देश की किया रहे हो आप जंता मांसे बहुत इन नुक्तिवारे साड़े ना सही है पर लिखती रूपत नहीं दे रहे हो तो चलू रहे और लिखती रूपत नहीं दे रहे हो इदा ना शटेना बत्रों पिश्ची छुड़ा है को पक्का प्रूब या वज़ा नहीं दे रहे हो तो प्राणी पत्री होई और लिखती रहे हो जखन नहीं है तो यह मजबूर नहीं थे तेरा दिना तो बैठें रेल में स्टेशन ते बंदेंगे और उड़ा बंदेंगे हैं सारे टोर प्लाजी बंदें आप बंद नहीं इसी खुझा गया है तो आदे को तुसी देख नहीं होता है सारी अवाज है खुली है यह थे लंगर चलाए होएंगे लंगर आ रागिर वास्ते कोई होर वास्ते जड़े हैं कोई एमिलस वगरा जान दी कोई वक्तता हमारे जंदा जान दिता जा रहे हैं को परिज्ञ तुसी तोड़पान ना करो असी उनों के अभी किसे जी आथने झाल झाल